हेलो दोस्तों, अगर आप भी के साथ हैं तो लेकर आ चुके हैं इतिहास का बिल्कुल रियल प्रश्न पत्र। ये कक्षा बारह के लिए आपका होने वाला सेंटअप एग्जाम का बिल्कुल रियल पेपर। चलिए बिना देरी को पेपर को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपका जो सेट कोड है ना, सभी के लिए सेट कोड ए रहने वाला है, इतिहास का पेपर रहने वाला है आर्ट्स वालों के लिए हिस्ट्री का, और आपका विषय कोड रहने वाला है तीन सौ इक्कीस। चलिए बिना देरी को पेपर को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता के लोग अपने घर प्रायः बनाते थे, तो किसके बनाते थे? तो तपती ईंट में बनाते थे। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। दो नंबर मोहन जो जोदाड़ो का मतलब है तो मृतकों का टीला। दो नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका सभी क्वेश्चन कराएंगे तो आप लोग वीडियो में बिल्कुल अंतिम तक बने रहिएगा। तीन नंबर क्वेश्चन, लोथल की क्रम, लोथल की नदी के किनारे बसी हुई है, तो किस नदी के किनारे बसी हुई है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा आपका। चार नंबर, हड़प्पा सभ्यता के विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ प्राप्त हुए? चार नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। पाँच नंबर क्वेश्चन है, मोहनजोदड़ो सभ्यता किस युग की सभ्यता है? तो किस युग की? तो पाँच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। छः नंबर क्वेश्चन, हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है? तो मोहनजोदड़ो हो जाएगा। छः का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आपका सौ में सौ क्वेश्चन कराएंगे तो बिल्कुल वीडियो में अंतिम तक बने रहिएगा, फिर सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपका करा देंगे हम। सात नंबर, मोहनजोदड़ो का उत्खनन किसने किया? तो किसने किया? तो सात नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा राका रखाल दाम बनर्जी ने, रखनाल दास बनर्जी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन क्या हो जाएगा? सात का सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर, कनिष्क का राज्यारोहण कब हुआ? आठ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अठहत्तर ईस्वी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नौ नंबर क्वेश्चन, पाटलिपुत्र की सभ्यता किसकी, ए, किसने की? पाटलिपुत्र की, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नौ का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए दस नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या अट्ठारह है, और अट्ठारह कहाँ दिया? ऑप्शन बी में दिया है। दस का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। ग्यारह का क्या हो जाएगा? मौर्य आपका राइट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन, किस शासक को प्रियदर्शी कहा गया है? तो अशोक सम्राट को। बारह का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा।
तेरह नंबर क्वेश्चन है, कौटिल्य की रचना है, तो किसकी रचना है? तो तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अर्थशास्त्र आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हरिय प्रेण हरी। चलिए आगे क्वेश्चन है पंद्रह नंबर, प्राचीन भारत में नवरत्न किस शासक के दरबार में रहते थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य के। पंद्रह का आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है, महाभारत की रचना किस भाषा में हुई है? तो संस्कृत में। सोलह का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन, महाभारत का युद्ध कितने दिन तक चला था? तो अठारह दिन तक चला था। सत्रह सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन, नालंदा किस राज्य में अवस्थित है? तो बिहार में। अठारह का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? उन्नीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, वैशाली आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। भगवान बुद्ध को महापरिनिर्वाण कहाँ प्राप्त हुए थे? तो बीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि कुशीनगर बिल्कुल राइट आंसर डी हो जाएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है, गौतम गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम धर्मोपदेश कहाँ दिया था? तो इक्कीस नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सारनाथ बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बाईस नंबर, सांची के सपूत का निर्माण किसने कराया था? तो बाईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, अशोक आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन के बोले, संलेखन की प्रथा किस धर्म में है? तो जैन धर्म में है। तेईस का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़े तो दिया है प्रथम प्रथम युद्ध संगीति किस शासक के काल में हुई थी? तो अज्ञात शत्रु। <clears throat> चौबीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। पच्चीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं। पच्चीस नंबर क्वेश्चन का डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं। पच्चीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ब्रिटेन। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, बुद्ध चरित्र की रचना किसने की? छब्बीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अश्वघोष आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, भगवान हनियान महा महायान के संबंध किस धर्म से है? तो सत्ताईस नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, बौद्ध धर्म से। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन है, अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका बी हो जाएगा, यानी कि बौद्ध धर्म हो जाएगा। चलिए उनतीस नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपका सारा क्वेश्चन कराएंगे तो वीडियो में बिल्कुल अंतिम तक बने रहिएगा। भारत का नेपोलियन किस देश को कहा जाता है? तो समुद्रगुप्त को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को। उनतीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तीस नंबर का आपका राइट आंसर देखते हैं। तीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अशोक हो जाएगा। इकतीस नंबर के जी जीवक वैद्य किस वंशा के काल में था? तो इकतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, हयक।
बत्तीस नंबर क्वेश्चन का आपका डायरेक्ट आंसर देखते हैं। बत्तीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, यानी कि हायक हो जाएगा। चलिए आगे तैंतीस नंबर क्वेश्चन यहाँ पर है, कुतुब मीनार का निर्माण किस शासक के समय पूरा हुआ था? तैंतीस का आपका राइट आंसर देखिए ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि अलाउद्दीन खिलजी। चौंतीस नंबर आईने अकबरी किसकी रचना है? तो किसकी रचना है? तो इसका राइट आंसर चौंतीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि फैज की है, फैजी की है। पैंतीस नंबर क्वेश्चन का आंसर देखते हैं, आईना अकबरी कितने भागों में विभक्त है? तो पैंतीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि पाँच भागों में विभक्त। कितने? तो पाँच भागों में। छत्तीस नंबर अकबर का कार्यकाल था तो पंद्रह सौ छप्पन से सोलह सौ पाँच। छत्तीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। सैंतीस नंबर है, इलाही सिद्र किस धातु से बना है? तो सोने से। अड़तीस का आपका राइट आंसर सैंतीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अड़तीस है, भारत में तंबाकू किसके द्वारा लाया गया था? अड़तीस नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा पुर्तगाली। चले उनतालीस नंबर क्वेश्चन, शेर शाह सूरी ने भारत में अपना शासन कब स्थापित किया था? तो उनतालीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में। आगे पानीपत की पहली लड़ाई किसके किसके बीच हुई थी? चालीस नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर होगा बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। चालीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं। आपका सारा क्वेश्चन करेंगे तो वीडियो में बिल्कुल अंतिम तक बने रहिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे दिए चौसा का युद्ध कब लड़ा गया था? चौसा का युद्ध कब लड़ा गया था? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी। ऑप्शन क्या हो जाएगा? इकतालीस का डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, किसका छोटा भाई कामयान किसका छोटा भाई था? तो किसका छोटा भाई था? तो बयालीस नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा हुमायूं का ये छोटा भाई था। आगे क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध किसके परास्त होना पड़ा था? तो हल्दी घाटी के युद्ध में किसको? तो राणा प्रताप को। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, लेकिन एक गलती दिया है, लेकिन मान सकते हैं इन्हीं को, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन है, मेहरुन्निसा किसकी नाम था? तो किसका? तो नूरजहाँ का था। चौवालीस का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। पैंतालीस नंबर विजयनगर साम्राज्य में कितने वंशों में शासन किया था? तो चार वंशों ने। पैंतालीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है और दिया है क्वेश्चन, इसका आंसर देख लेते हैं। छियालीस का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, तुबु वंश हो जाएगा। चलिए अड़तालीस यहाँ पर है। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, विजयनगर साम्राज्य में कितने शासक, किस वंश ने स्वयं को आंध्र भो, आंध्र भोज कहा था? तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा कृष्णदेव राय ने। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा।
चलिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, अफनासी निकित्सम किया देश की यात्री था। तो अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का देखिए, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, रूस हो जाएगा। चलिए उनचास नंबर है, आमुमालयाद किस, किसने लिखा था? तो किसने लिखा था? तो उनचास नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर देखें तो उनचास का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, यानी कि कृष्णदेव राय ने। आगे है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन किसने प्रारंभ किया? तो रामानंद ने। पचास का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पर इक्यावन नंबर, स्त्री संत अंडाल किसकी उपासिका थी? तो विष्णु के। इक्यावन का आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। सौ में सौ क्वेश्चन कराएंगे तो बिल्कुल वीडियो में अंतिम तक आप लोग बने रहिएगा। देखिए यहाँ पर विष्णु हो गया। आगे कबीर का जन्म कब हुआ था? तो तेरह सौ अंठानवे में हुआ था, और तेरह सौ अंठानवे कहाँ दिया है? तो बावन का ऑप्शन बी आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। आगे क्वेश्चन है, खालवाला संत किसकी उपासिका थी? तो किसकी थी? तो गुरु गोविंद सिंह की थी। तिरपन का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत नामदेव किस राज्य के थे? तो चौवन नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि महाराष्ट्र आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। पचपन नंबर क्वेश्चन है, भारत में दिल्ली, दिल्ली सल्तनत की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो पचपन नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि बारह सौ छः आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है, अम, अमीर खुसरो किसके शिष्य थे? तो शेख निजामुद्दीन अलौदी अलौली औलिया के। छप्पन का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा। संतावन में विजय विजक में किसके उपाधि से संग्रहित है? तो कबीर के। संतावन का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अंठावन दिया, अल वेकी की मात्रा वृत्तांत का नाम था, तो किताब उल रेहल आपका अंठावन का राइट आंसर बी हो जाएगा। उनसठ नंबर एक, मार्को पोलो किस देश का रहने वाला था? तो इटली का। उनचा उनसठ का आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। साठ नंबर, मेगास्थनीज किस राजा के दरबार में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के। साठ का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। इकसठ नंबर क्वेश्चन है, फ्रांसवा विग्नियर पेशे से क्या था? तो इकसठ नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि चिकित्सक था। बासठ नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, दिया है कैप्टन हॉकिंस किस मुगल शासक के दरबार में आया था? तो बासठ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जहांगीर। तिरसठ नंबर था, यात्रियों का राजकुमार किस यात्री को कहा गया? तिरसठ नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि डेनसोंग आपका राइट आंसर हो जाएगा। चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, भारत आने वाला प्रथम यूरोपियन कौन था? तो चौंसठ नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पुर्तगाली आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा।
आगे है British East Company in India की स्थापना कब हुई? तो 1600 ईस्वी में। पैंसठ का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। छाछठ का आपका राइट आंसर सोलह, हाँ पैंसठ का हो जाएगा सोलह सौ। चलिए छाछठ नंबर है अस्थायी बंदोबस्त किसने लागू किया था? तो कॉर्नवालिस ने। ऑप्शन क्या हो जाएगा? छाछठ का सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। सड़सठ नंबर है फ्रांसीसी यूनानक कौन था? तो सड़सठ का आपका राइट आंसर हो जाएगा सर्वेक्षक। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। तो चलिए आगे की तरफ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आगे क्वेश्चन आपका यहाँ से दिया हुआ है, दिया है क्वेश्चन अड़सठ नंबर ढक्कन दक्कन दंगा आयोग का गठन कब हुआ था? अठारह सौ सतहत्तर में। अड़सठ का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उनहत्तर नंबर अस्थाल विद्रोह के नेता कौन थे? उनहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि सिंधु का कान्हू आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है प्लासी का युद्ध कब हुआ था? सत्तर नंबर क्वेश्चन का दिया है तो इसका राइट आंसर होगा सत्रह सौ संतावन में। आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। इकहत्तर नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी कि उत्तराधिकार का युद्ध हो जाएगा। बहत्तर नंबर सहायक संधि किसने लागू किया था? बहत्तर का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर डाक अधिनियम कब पारित हुआ था? तो कब पारित हुआ था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा अठारह सौ पैंतीस ईस्वी में। मंगल पांडे को फांसी की सज़ा कब दी गई थी? तो मंगल पांडे को फांसी की सज़ा कब दी गई थी? तो इसका राइट आंसर होगा अप्रैल अठारह सौ सत्तावन को। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है नाना नाना साहब का वास्तविक नाम क्या था? तो इसका पचहत्तर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि रामचंद्र पांडुरंग हो जाएगा। छिहत्तर नंबर खूब लड़ी मर्दानी किसने लिखा? छिहत्तर नंबर क्वेश्चन का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा सुभद्रा कुमारी चौहान आपका राइट आंसर हो जाएगा। सतहत्तर नंबर पटना में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? सतहत्तर का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि पीर अली आपका राइट आंसर हो जाएगा। अठहत्तर नंबर विक्टोरिया टर्मिनस कहाँ स्थित है? तो अठहत्तर का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा मुंबई आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। उनासी नंबर है सात द्वीपों का नगर किसने कहा जाता है? तो उनासी का आपका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मुंबई। अस्सी नंबर क्वेश्चन है भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई? तो अस्सी का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा अठारह सौ तिरपन ईस्वी को। आठ अस्सी का क्या हो जाएगा? सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे है इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ? इंडिया गेट का निर्माण कब हुआ? तो इक्यासी का आपका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा उन्नीस सौ इकतीस आपका राइट आंसर हो जाएगा। आगे बयासी नंबर क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। बयासी का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा मुंबई।
चलिए आगे क्वेश्चन है तिरासी नंबर, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से कब भारत आए थे? तो 1915 को। तिरासी का आपका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। चौरासी नंबर, खिलाफत आंदोलन कब हुआ था? तो चौरासी का राइट आंसर उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी हो जाएगा। ऑप्शन आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। आगे है डांडी किस राज्य में हुआ था? तो गुजरात में। ऑप्शन क्या हो जाएगा? पचासी का सी आपका आंसर हो जाएगा। छियासी नंबर है गांधी जी राजनीतिक गुरु कौन थे? तो गोपाल कृष्ण गोखले थे। छियासी का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। सतासी नंबर है आपका 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? 1942 में कौन सा आंदोलन हुआ था? तो ये भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था। सतासी का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अट्ठासी नंबर, दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। अट्ठासी का राइट आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। नवासी नंबर, गांधी जी 1917 में चंपारण किसके अनुरोध पर गए? और नवासी का राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, राजकुमार शुक्ल के। चलिए आगे क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, पूना समझौता किस वर्ष हुआ था? तो नब्बे का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा 1932। इक्यानवे नंबर एक उन्नीस सौ तीस के धृतराष्ट्र सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो इक्यानवे का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि मोहम्मद अली जिन्ना आपका राइट आंसर हो जाएगा। बानवे नंबर क्रिप्स मिशन कब भारत आया था? तो बानवे का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा 1942 में। तिरानवे नंबर है, लॉर्ड एंटी इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कब बने थे? तो तिरानवे का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी। चौरानवे नंबर, पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो मोहम्मद अली जिन्ना हो जाएगा। चौरानवे का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा और तुरंत ही मर गए थे। आगे है आपका भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ बहत्तर में हुई थी, नहीं अठारह सौ बहत्तर में हुई थी, अठारह सौ पचासी में हुई थी, ठीक है, अठारह सौ पचासी में हुई थी। ऑप्शन क्या जाएगा? पचासी का सी, पंचानवे का सी हो जाएगा। देखिए छियानवे का आपका राइट आंसर बता दें, छियानवे का ए हो जाएगा, ठीक है, ये छियानवे नंबर है। और संतानवे नंबर का बता दें, संतानवे का आपका राइट आंसर बी हो जाएगा। चलिए अंठानवे का आंसर देखते हैं, अट्ठानवे का राइट आंसर डी हो जाएगा, डॉक्टर अंबेडकर हैं। निन्यानवे नंबर क्वेश्चन है तो निन्यानवे का राइट आंसर सी हो जाएगा। और सौ नंबर क्वेश्चन की तरफ बढ़े, देखिए सौ नंबर क्वेश्चन दिया तो सौ नंबर का राइट आंसर आपका कि जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। सौ का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। देखिए यहाँ तक आपका सौ में सौ क्वेश्चन करा दिया। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के पास भी शेयर करें ताकि उनका भी हेल्प हो जाए। और चैनल पर सब्जेक्टिव क्वेश्चन हम अपलोड कर दिए, आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हैं। आशा करता हूँ आप चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के पास भी शेयर करोगे ताकि उनका भी हेल्प हो गया होगा।